आपके अपने चैनल पकवानों की जायका में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आज मैं कुपीज के रेश्पी लेक हैं जो बहुत ही हेल्दी कुपीज बनेगी जो लोग डियाबटीस के पेसेट है उनको मीठा खाना बहुत वसंद लेकिए मीठा खाने सकते सुगर खा कर सकते हैं तो चलिए बनाना सुरू करते हैं और टी जैगरी बनाओंगे चीनी में बिल्कुल भी यूज नहीं हो तो चलिए बनाना शूरू करते हैं ति मैंने एक बाउल ले लिया अब आधा कप ये बुड ले लिया है इसको में छोटे-चोटे-चोटे-पीस मेंने तोल आप चाहे तो ग्रेट कर सकते हैं या मार्केर में जो गुड का बूरा मिलता अब उसको भी यूज कर सकते हैं अधा कप मैंने गरापाई डाला गरापाई डाले से जाओ अब जल्दी से गूर्ट हो जागा जिसको में कंट्री में चलाते हुए अच्छे से बोल देंगे जि बूरा भी उसकर सकते हैं अब घर का गुर मेरे पास घर का गुर था मैंने बूरा यूज नहीं किया उसी को चोट चोटे पीस में तोड़ लिया था आपको जैसे आसान हो आप करिया आपको बहुत हैंदी कुकिस बनके रेडी होंगे अब महीनों तक अब स्टोर करें बहु पाद़ कि अब तोड़ आपको पसंदू अब लगा सकते हैं अब इसको मलग रख दिए अब एक बाउर में एक कप घिहू काटा लेंगे गिहू काटा और एक कप भर की हम बोट्स लेंगे आप टीस्पून अम इसमें डालेंगे बेकिक पॉडर आप टीस्पून डालेंगे एक के लावट लेगए उसमें डालेंगे अब काटा नियुक्त कर दिया है अब आप टीस्पून बरके हमेने इसफेद तिल डाल दिया है ये आपको पसंदू दारिये नहीं पसंद अब इसकी पर दिये उसको मिला लेंगे आदा कभ देसी गी इसको मैंने डाल दिया है घी ऑच्छे पोडर रहा है कि यह दूरा ψ रहा है कि इसे में हमेशे अब जो से přांट होसा बशेलो रहा तक तो व्यकुत अब ग्रें से शचाल को ऐसे मसल में मिलाना है कि सब गी अच्छे से सब में मिक्स हो जाए जो सब मिक्स हो गया हैहे मैंने जो गुर्गा देखे हैं दभनाना था Dolayligeben डालेंगे इसको मचक आ डालेंगे तक Намें है तक में अमगे हुआ है तो यह दि आप लोग ने अभी तंग मेरे चैनल को सब्सक्राइब ने किया है तो प्रीज सब्सक्राइब कर दीजिए लाइक कर दीजिए वीडियो अच्छी लगे रेस्पी अच्छी लगेंगे ज्यादा ज्यादा इसको शेयर करिएगा थोड़ा सा गुड़ देखे मेरा ज दो यह जिसको गूतना नहीं है बस सब एक साथ मिश्क्राइब करना है जिसे नहीं आने वाले वीडियो को नोटिपिकिकिशन आप लोगे विल सेगे जो मैंने घी बचा के रखा था तो इसमें तोड़ा साथ में घी और ले लिया है एक जमाज अपूरा सब्सक्राइब करके चिकना कर लिए पूरे डो को दो को या जखिए कि गूतना नहीं हमको दो को ऐसे मिक्स करके एकटा कर लेना है आतों से जबाते हुए अच्छे से करेंगे सब एक साथ मिक्स हो जाएगा एकटा हो जाएगा अब हाथ में थोड़ा सा घी लगाएंगे यह लगाएंगे ज्यादा वह किके चिप चिप रहेगा तो आतों में चुपके नहीं मैंने थोड़ा सा घी लगा लिया अच्छोटी च्छोटी पीस लेकि हम रोड कर लिए च्छोटी बॉल बना लेंगे शन्रीक उदल किंगे तो जितने बड़ी आपको कुकी बनाना है उसे साथ आप बाल बना उतना बड़ा पीस आ लिजेएगा हम बहुत बड़ी कूछ नहीं बनाना हि मार्के बिस्किट मिलते हुकम उट्टी बड़ी बनाएंगे थो छोटे-चोटे बाल ले बनारे हो तका बना के रख लेंगे उसके बाद नेक्स टेप करेंगे अगर आपको एक बराबर से नहीं हो रहा है तो किसी स्पूल से एक चीज से आप ले लेजिए उसी बराबर लेजिए पिर आप गोल करते जाएगे कितना मैं कि कborg करें दो करेंगे अब आपको इत्ने बनाव और पकर विक जाएंगेगे लेफ मैं क्योंते कर लेंगे Lateक कर लेंगे खंध धु सबस्क्राइब करेंगे देडिके पर क्रिणीड़ा-दोन rend की मुषचresh धुक्ड़ाइब बहुत अच्छा बनता है इसको मोच लो करने लड़ी उसको प्रैक ही रहें कि अब स्काइब करने के साथ्व डिया से मैंने प्राई चड़ा दिया थेस प्रीविट अने के लिए रख दिया है नमक डाल दिया है इसमें बंद करके इसको गर्म होने ली रख दिया है विए एक काजू सब इसको सिंगे के बेदें की नहींत विए भाहन ही तुटे को क्या टम फिसक अबुआ सबहिकते हैं और छुटे वीजत है और करिंचे को तेज आगी है ड़ेँ है जो आपको पसंद हो आविसमें लगाईए चाहिए ताप चौको चौको चिप्स लगा लीजिए जो भी हो गराब दस मुन में प्रीट कर लिया हैं अब रखें अब 20-25 मिनट तक इसको बेक करेंगे गैस की फिर्म लो कर देंगे लो मीडियम रखेंगे हाई नहीं रखेंगे अब देखें अच्छे से कुकुष बनके तियार हो गए अब इससे जादा करेंगे तो जल जाएंगे अब क्योंकि यह अगर वाइट होती है मैदे के बनते हैं सुगर पड़ी होती तो यह आपको ब्राउन दिखाई देते हैं क्योंकि यह आटे के तो ज्यादा लाल दिखा फिर्पिर यह स्वांा बीजादा नहीं मैंने इस किया है घर गया अब इसको में पीस नहीं कर लेंगे इस सारे शावन डी मेरे गिने कितने अच्छे बनेदे थैग्दम हेल्दी कुकी इस नहीं अच्छे बने का पक्ली है आपा इसको स्खा सकते ज़रा भी दिखा देगी क एकने अंदर तक बिरिशिग गया एक दख प्रिस्पी बनके खस्ता को बनके त्यार होएं तो जरूर इसको बनाएगा बना की खाईएगा कमेंट दारा में बताएगा यह एक है के आटएक के पुक्षिय आपको जैगरी ओर्स्तु आपको पैसे लगे जरूर बनाएगा सब्स जैगरी कुपिस आप लोगों कैसे लगें बहुत ही टेस्टी बनती हैं तेंक यू